नमस्कार वडोद्रा न्यूद नेट्वर्क मां आपनू स्वागा छे ने आजे खास चर्चा करीशू भारतीय रेल्वे अने एमा पन वडोद्रा रेल्वे स्टेशन नी जे कोरुना संकट नी वच्चे नवीनी करण थाई गऊ छे तेनू घणू बदू रिनोवेशन थाई अब जब कोई रेल्वे स्टेशन जाएगा क्या नया उसको मिलेगा रेल्वे स्टेशन नया बनाया अक्खा कोरोना के टाइम पे रेल्वे ने थोड़ा सा लाब बोल सकते हैं उसको उठाए क्योंकि क्यान है कि अभी पब्लिक का आना जाना कम हुआ तो रेल्वे का रेनोवेशन किया रेल्वे का बाहर का लुक जो था बड़ोद्या का अच्छे से लुक से एक बोला जाए अच्छा सा लुक देके बनाया गया इस्टेशन का बनाया गया प्लेटफर्म थोड़े बहुत बड़े किये गए इतने कि कोरोना काल में जो पब्लिक का आवर्जाट कम हुई तो इसके लिए उस रेल्वे स्टेशन को कितना अच्छा बनाया जाए मानने सांसरी रंजन बेन भटने अमरे उन्ने सला दी थी और उनके तो अरही पूरा इसका देखरेक रखा गया तो आज बनने के बाद में फिर हम लोग उसको देखने के लिए गयते कि कैसा बना है और किस तरीके का है पन गिरी जी जिस तरह से लोगडाउन थ वठाय जब तक ट्रेन नहीं चल रही है अबही ऐसा है कि देखेक इनके को और मेहामारी भीमारी है फिर भी इसने दोरान कुछ लैने कच आवरण जावरण चल रहा है कुछ लोकल ट्रेने बंद हैं अब का से और देखे कुछ गाइडलाइन से उपर से जो आती है रेल मंत्राले से तो उस तरीके से फिर शुरू किया जाएगा तो लोग आएंगे तो एक उनको अलग सा लुक दिखेगा बड़ोदा रेल्वे स्टेशन का आप जो चूनी हुई सरकार हैं उसके द्वारा एक सलाकार समीती में हैं अभी य जो हम लोग यहां चर्चा कर रहे हैं क्या-क्या सलाय आप देते हैं जो बरोडा के लोगों को सीधा करते हैं हम सबसे ज्यादा इन्हें पैसिंजरों के लिए देते सला कि पैसिंजर को कोई आसुविद्या ना हो दूसरा कि रेल्वे स्टेशन पे पुलीस आर्पी अप सब चीज की कोई को पैसिंजर को प्रोग्लेम्स ना हो कोई दिक्कत ना आये और अच्छी सुविद्या लोगों को मिले रेल्वे से इस चीज के लिए हम लोग उनको सला देते होते हैं और बैटने के लिए विवस्ता जैसे हमारी सांसर सेरी ने विजिटिंग रूम के अंदर कि माता को अगर अपने बच्चे को दूद पिलाना है तो उसके लिए भी स्वेश्यल रूम बनाया हुआ है तो यह सब सला होता है हमें सांसर सेरी ने बोला भई नहीं लेडिस हैं तो उनका प्रॉब्लम उनको मालूम है तो उस तरीके का महां पर अख्खा रूम अलग से ब तो ऐसा हो सकता है कि इसको लागू किया जाए को कि भविश्य में भी आगे बढ़ा जाए हर चीज का रिजर्वेश्य नहीं हो क्योंकि जिस तरह से जो भीड चलती थिया वो भीड से लोगो ठोड़ी राहत मिल रही नहीं इसमें तो क्या है नहीं कि अभी लोकल चलने वाल सफर करने वाला जो बाहर की ट्रेन आता है तो उसमें रिजर्वेशन बेगर भी बैठके जा सकता है ग्रीजी एक सवाल जंता का भी है एक चर्चा ये भी चल पड़ी है कि रेलवे को जो नीजी करन किया जा रहा है ट्रेने प्राइवेट चलेंगी उस पर आप क्या सुचत नहीं ऐसा कूछ नहीं है कोई अभी ऐसा खाली अफ़ा है बाकि उसमें क्या नहीं कि कुछ सेक्शन जैसे सफाई है कुछ ऐसी चीजे हैं केंटीन है अब यह प्राइवेट को देने से हमको सुईद्य अच्छी मिलती है ना कर हम ट्रेन दे रहे हैं ट्रेन तो सरकार का है औ हिंदुस्तान का एक हाड है। इसके लिए हाड तो कोई आपना दे गा नहीं इसके लिए यह गलत अफ़ाइब हैं और वह हैं इससे धूर्री जादा अच्छ लेगा गुरी जी आकरी सवाल वडोद्रा की जनता भी देखी रही होगी, क्या मांग करेंगे आप रेलवेस स्टेशन पे, और क्या बैस बहतर होना चीजलिए, ट्रेनों के लिए कुछ भी? हम लोग यह से सुचते हैं कि अभी देखिए अच्छी अच्छी ट्रेने आ रहे नहीं आ रहे अच्छी सुविध्या हो उसके अब बुलेट ट्रेन का भी चल रहा है कि जो लगबग उसका भी पूरा सर्वे हो ही चुका है तो हम यह से सुचेंगे कि कुछ आतेट समय में अच्छी सी ट्रेन और भी दे और अच्छी सुविध्या दे यह हमारा पबलिक को आग रहे रहेगा रेलवे स्टेशन नों दोरो पन करयो छे अने जे सुविधाव वधारवां मा आवी छे ते पन तेमने निहाडी छे आपण जुओ आ सुविधाओ जे रेलवे तरप थी लोकडाउन दर्म्यान जे ट्रेनों अने मुसाफरुनी संक्या ओची हती ते दर्म्यान रेलवे ने एक आधुनिक रेलवे स्टेशन सुविधान सज रेलवे स्टेशन बनाई देवामा आवियो छे